जिला कारगार में निरोध बंदियों के HIV टेस्ट कराया जा रहे हैं अभी तक किये गए टेस्ट में 18 बंदियों के रिपोर्ट पॉजिटिव आई है ऐसे बंदियों का जिला और S.N. अस्पिताल में इलाज कराया जा रहा है जिला कारगार में कोरोना टेस्ट के बाद बंदियों का अब HIV टेस्ट कराया जा रहा है अभी तक किये गए टेस्ट में 18 बंदियों के रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जेल अधिक शक पीडी सलोनिया का कहना है कि भारत सरकार की चलाई जा रही योजना के तहत जेल में निर सभी बंदियों का HIV टेस्ट कराया जा रहा है मार्च 2022 तक 3046 बंदियों का HIV टेस्ट हुआ था लेकिन अब फिर दुबारा टेस्ट कराया जा रहा है भारत सरकार योजना के तहट स्वास्त मंत्राला के कर्मचारियों के द्वारा जिला कारागार आगरा में मार्च 22 तक सत पिर्शत 3046 बंदियों का HIV टेस्ट हुआ था पुना 6 महीने बाद रिपीट किया जा रहा है अब तक 2800 बंदियों का HIV टेस्ट पुना हो गया है पांसो बावन सेश रहे गए हैं जिनका कारी प्रिगति पर है जिला जेल में 3352 बंदी निरुद हैं इसमें अब तक हुए 2800 बंदियों के टेस्ट में 18 बंदी पॉजिटिव मिले हैं पॉजिटिव मिले बंदियों को प्रतिदिन ही किया जा रहा है उमको किट्स जो है सीमओ साब कहां से उपलब्द हो जाती है कुछ हमने अपने जो वास्त करमी हैं उनको ट्रेंड करा दिया है उनके द्वारा प्रति दिन जो नए बंदी आते हैं उनकी अचाईवी टेस्ट की जाती है जिला कारागार आगरा में पुराने ग्यारा बंदी थे जिनका एारटी सेंटर से इलाज चलना था बरत्मान में साथ और डिटेक्ट हुए हैं इस पर जेल में भी स्वासिभा की तरफ से दी गई किट से बंदियों का एचाईवी टेस्ट की आजा रहा है इस महा तक जेल में निरोध सभी बंदियों की जांच पूरी कर ली जाएगी इस बारे में बंदियों को इस बिमारी से बचने के लिए जाग रुख भी किया जा रहा है इससे पहले जेल में कुरोना का टेस्ट सभी बंदियों का कराया गया था। अब अचाईवी जांच की प्रक्रियाद चल रही है। सी न्यूस के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।